देखिए, जब आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं गूगल पे से, Phonepe से, paytm से या किसी और बैंकिंग ऐप से, तो यहाँ पर आपको एक दिखाई देता है Transaction id और यहाँ पर नंबर रहते हैं बहुत सारे। तो Transaction id होता क्या है, इस video में मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो बेसिकली Transaction id वो होता है, मान लीजिए आप कोई चीज़ परचेज करते हैं या फिर किसी को पेमेंट करते हैं, तो आपको तो पता है वो पेमेंट हो चुकी है, बट बैंक के जो वर्कर होते हैं, बैंक के एम्प्लॉय होते हैं, उनको पता करना है कि आपने कहाँ पेमेंट की, कैसे पेमेंट की। तो ये Transaction id से वो करते हैं कि आपने यहाँ यहाँ पेमेंट की है, और हर Transaction id का नंबर अलग होता है, तो इससे कंफ्यूजन नहीं होता है। बेसिकली ये Transaction id bank वालों के लिए होती है, बट आपसे आ, कोई मेडिकल वाले भी मांग सकते हैं या फिर कोई इंसान भी आपसे मांग सकता है, तो आप Transaction id दे सकते हैं किसी को भी, ये सेफ़ है, इससे आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यही होता है Transaction id। आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।